प्रेस दिलोट सभी मसी भायर वहनों को जै मसी की एक बार फिर में वीडियो के साथ में आपका बहुत-बहुत स्वागत और परमेशर का दनेवाद करते हैं मेरे मसी भायर वहनों आज हम जानेंगे कि येशु मसी के इस पिर्थवी पर आने का उद्देश क्या था दस ऐसे पॉइंट है जो हमें बाईवल असपस रूप से बताती है कि येशु मसी इस पिर्थवी पर क्यों आएं, किस लिए आएं और क्या करने के लिए आए थे तो बने रहे इस वीडियो के साथ में नमर वन येशु के इस पिर्थवी पर आने का पर्थम उद्देश जो था वो लिखा है मती 5 के 17 में कि यह ना समझो कि मैं बैवस्था या भविश्वक्ताओं की पुस्तकों को लोब करने आया हूँ लोब करने नहीं परन्तु पूरा करने आया हूँ इसलिए भी आये थे कि इशु के बिसे में जितनी बाते भविश्वक्ताओं और विवस्थाओं की पुस्तक में लिखे थे वो सब पूरा हो, क्योंकि कोई भी मनुष जितनी भी बाते भविश्वक्ताओं और विवस्था में लिखा है पूरा नहीं कर सकता था सिबा येशु मसी के क्योंकि जब येशु मसी भी कुरूज पर थे तब उसने कहा कि पूरा हुआ मतलब कि सारी बाते जो विवस्था और भविश्वक्ताओं की पुस्तक में येशु मसी के भी से में लिखा था वो पूरा होना चाहिए मती 9.13 में कि इसलिए तुम जाकर इसका अर्थ सीख लो मैं बली दान नहीं परंतू द्या चाहता हूं क्योंकि मैं धर्मियों की नहीं परंतू पापियों को बुलाने आया हूं क्या खूब कहा है हमारे परभू येशु मसी ने मेरे मसी भाई और बहनों यहां पर येशु ने अगवान है जो ये कहते हैं कि मैं धर्मियों को बुलाने आया हूं और पापियों को संगार करने आया हूं उसे नास करने आया हूं परंतू हमारे खुदावन कहते हैं कि मैं पापियों को बुलाने आया हूं ताकि उनका उद्धार करूं उसे अपने राज में लूँ तो हम मैं किस मार्क पर चलना चाहिए एक जो कहता है कि मैं पापियों को नास कर दूंगा और दूसरी तरफ येशु मसी जो काते हैं कि मैं पापियों को बुलाने आया हूँ तो फैसला हमारे हाथ में है तो येशु मसी का इस पृर्थी पर आने का जो उदेश था वो था पापियों आया हूं मैं मिलाब कराने नहीं पर तलवार चलाने आया हूं तो इस वचन को लेकर जो मसी बिरोधी हैं वो कहते हैं कि इसाई का जो गौड है वो तलवार चलाने की आग्यां देता है जो बिलकुल जूट है मेरे मसी भाई और बहनों सबसे पहले हमें जानना चाहिए कि तलवार का परतीक है जिस परकार तलवार किसी भी मांस को काट कर अलग कर देता है उसी परकार जब परमेश्वर का वचन जो तलवार की समान है जब किसी इनसान पर चलता है तो उसे संसार में से काट कर मतलब की अलग करके परमेश्वर के राज़ के लिए अलग उसे किया जाता है क्योंकि येशु काते हैं कि अपने दुस्मनों से प्रेम रखो तो हमें कैसे तलवार से लाना सिखाएंगे तो इसु मसी इस पृति पर इसलिए भी आये ताकि परमिश्वर के वचन लोगों पर चला कर वो अपने राज के लिए अलग करने पाएं येशु का इस पिर्थी पर आने का जो चौथा उदिश था वो लिखा है लुका 19 के दस में च्योंकि मनुश का पुत्र खोए हुओ को ढूंडने और उनका उद्धार करने के लिए आया है तो हमें इस वचन के द्वारा सिखते हैं कि इस पिर्थी पर जो भी परमिश्वर के लोग हैं जो परमेश्वर की आग्यां से भटक गए थे और अपने अपने मार्क को हो लिए थे इशु उन्हें ढूंडने आया है ताकि सत्य के मार्क पर ले जा सके उनका पूरा पूरा उद्धार कर सके जो अपने पापों में मर रहे हैं बिमारियों से जकड़े हुए हैं इस बुरे संसार में खो गए हैं इशु ने उसे उद्धार करने के लिए आया था नमर फाइव इशु का इस पिरतिय पर आने का पाचमा उदेश था जो लिखा है मरकुस एक के अर्टिस में उसने उनसे कहा आओ हम और कहीं आसपास की बस्तियों में जाए कि मैं वहां भी परचार करूं क्योंकि मैं इसलिए निकला हूँ तो येशु यहाँ पर कह रहे हैं कि हम इसलिए यहाँ पर आया हैं कि हम हर नगर गाओं गाओं में जो परमेश्वर कर राज्य का सूसमाचार है परचार करूं लोगों को मन फिरा का सूसमाचार सूनाओ ताकि लोग अपने पापों से मन फिरा कर सू समाचार पर विश्वास करे और परमेश्वर के राजमे परवेश करे नमर सिक्स येशू का इस पुर्थे पर आने का जो छटमा उदेश था वो लिखा है मतीभी सथाइस में जैसे कि मनुष्ट का पुत्र वह इसलिए नहीं आया कि उसकी सेवा टहल की जाए परन्तु इसलिए आया है कि आप सेवा टहल करे और बहुतों की छोड़ोती के लिए अपने परान दे तो यहाँ पर येशू असपश्रीती से कहते हैं कि हम इसलिए नहीं आयें कि लोग मेरी सेवा परत हल करे लोगों में से मैं इज़त पाऊं बड़ा नाम पाऊं बलके मैं खुद लोगों की सेवा करने के लिए आया हूँ पत्रस और अन सभी चेलों को येशू ने पैरध होए थे इसू हमें छुडाने के लिए अपना प्रान देने के लिए आये हैं हर प्रकार का पाप से जो बंदे हुए थे इस संसार में अपने पाप में मर रहे थे इसू अपनी प्रान दे कर कुरूस पर अपना लहू बहा कर हमें छुडाने के लिए आये थे अमर्सेवन येशू के इस पिर्थिय पर आने का जो शात्मा उद्दिस था वो लिखा है लुका चार अठारा में प्रभू का आत्मा मुझपर है इसलिए कि उसने कंगालों को सू समाचार सुनाने के लिए मेरा अभिश्य किया है और मुझे इसलिए भेजा कि बंदियों को चुटकारे का और अंदों को द्रिष्टी पाने का सू समाचार परचार करूं और कुछलिय हुओं को छुडाओं यहां पर बचन कहती है कि इसलिए आया है कि कंगालों को मतलब की दीन लोगों को जिसे परमेश्वर की जरूरत है उसे सू समाचार सुनाओं वह जो पापों में बंदी हो चुके हैं जो आत्मिक और सरी रूप से अंधे हैं उने द्रिष्टी दान दूँ और कुछलिय हुओं को छुडाओं मतलब की दलितों को छुडाओं तो येश्व के आने का सात्मा जो उदेश था कि लोग अजाद हो अपने पापों से अपने कमजोड़ियों से और अपने विमारियों से येश्व के इस पिर्थी पर आने का जो आठमा उदेश था जो लिखा है योगना चे अर्थिस में क्योंकि मैं अपने इच्छा नहीं बने भीजने वाले की इच्छा पूरा करने के लिए आया हूँ स्वर्ग से उतरा हूँ तो यहां पर येश्व मसी कहते हैं कि मैं जो स् येश्व मसी के तरह परमेशर की इच्छा पूरा करने के लिए जीबन जीना है नमना इन येश्व के इस पिर्थी पर आने का जो नम्मा उदेश था जो लिखा है ये हुन्ना दस-दस में कि मैं इसलिए आया कि वे जीबन पाए और बहुतायत से पाए तो यहां पर येश् मुझे पर बिश्वास करेगा वह अनन्ध जीबन पाएगा और साथ ही साथ बहुतायत से पाए हैं बाइबल बताती है नम्मर टेन येश्व के इस पिर्थी पर आने का जो दसमा उदेश था वो लिखा है ये हुन्ना अठारा से तिसमें मैंने इसलिए जनम लिया और इसलि देने के लिए आया हूँ तो ये दस पॉइंट थे जो ये शुमसी के आने का इस पिर्थी पर उदेश था जो हमने आपको बताया आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा इस वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए और कमेंट कीजिए परमेश्वर आपको आस पॉजदे जैम सीख लेगे